Hello everyone, welcome back to my channel कैसे आप सब लोग? I hope you all are doing well मैं आप सब के लिए एक unique पराठा रेसिपी लाई हूँ सबसे पहले हम एक बॉल में लेंगे 1 टेबल स्पून चिली फ्लेक्स देड़ चमश कदुकस किया हुआ लसुन बारी काटी हुई धनिया पती इससे बहुत ही अच्छा स्वाद आता है 4 से 5 टेबल स्पून बटर हमें इन सारी चीजों को बटर में अच्छे से मिक्स कर लेना है पराठा बनाना बहुत ही इजी है और हमें इस पराठे में जादा इंक्रीडियन्स की जरुरत भी नहीं पड़ती अब हम इसमें डालेंगे स्वाद नुसर नमक आपको ये याद रखना है कि हमने इसमें सॉल्टेड बटर यूज किया है इस चीज को ध्यान रखके ही हमें नमक आड़ करना है इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसमें आप आड़ करेंगे ताकि चीज चिपकेगा नहीं ग्रेड करते समय यहाँ पर मैंने 1.5 टेबल स्पून चीज लिया है अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है अब हम इसमें पानी आड़ करेंगे ये पराटा बहुत ही इजी है बनाने में हमें इसे बेलने की जरुरत नहीं पड़ती आपको सिर्फ एक लंफ्री बाटर बनाना है इस बाटर को बनाने के लिए हमें करीबन 1 कप पानी लग जाएगा आपको पानी एक साथ नहीं डालना है पानी थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है और अच्छे से mix करते रहना है हमें कुछ इस consistency का बाटर चाहिए होगा इसके लिए मैंने यहाँ पर हल्दी आड़ करी है थोड़ी ताकि पराटो में color अच्छा है बाटर को अच्छे से mix करने के बाद हमें इसे 5-10 मिनिट के लिए रख देना है 10 मिनिट बाद मैंने gas पे पैन चड़ा लिया है पैन गरम होते ही हमें बाटर को पैन में डालना है और इस तरीके से spread करना है हमें बाटर को जादा पतला नहीं फैलाना है पराटे को एक साइड से बहुत ही अच्छे से पकने के बाद ही इसे पल्टे आप देख सकते हैं यहाँ पे चीज कितनी अच्छे से मेल्ट हो रहा है यह पराटा बहुत ही टेस्टी बनने वाला है दोनों तरफ से अच्छे से सिखने के बाद हमें थोड़ा सा बटर लगा लेना है हमारा यमी पराटा बन गया है इसी तरीके से हम बाकी सारे पराटे बना लेंगे इतने बाटर में आपके 6 से 7 छोटे छोटे पराटे अराम से बन जाएंगे तो इन्हें गरम ही सर्व करना है ताकि जो चीज मेल्ट हुआ है तो बहुत अच्छी टेस्ट आएगी अगर आपको मेरे वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक और शेर कीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चानल को तैंक यू